Hey guys, welcome back to our YouTube channel the Info Ocean में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कुंभ पर्व हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण पर्व माना गया है, जिसमें करोड़ों श्रद्धालु कुंभ पर्व के स्थल यानी कि प्रयाग, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक में स्नान करते हैं। इनमें से प्रत्येक स्थान पर प्रति बारहवें वर्ष और प्रयाग में दो कुंभ पर्वों के बीच छह वर्ष के अंतराल में अर्ध कुंभ आयोजित किया जाता है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि कुंभ मेले का आयोजन क्यों किया जाता है और इसका अंतराल बारह वर्षों का क्यों होता है? तो आइए आपको बताते हैं इससे जुड़ी एक पौराणिक कथा। इस पौराणिक कथा के अनुसार जब महर्षि दुर्वासा के श्राप के कारण इंद्र और अन्य देवताओं की शक्तियां क्षीण हो गई, तब दैत्यों ने देवताओं पर आक्रमण करके उनको परास्त कर दिया। इस संकट के समय में सभी देवता मिलकर भगवान विष्णु के पास इसके समाधान के लिए चले गए। देवताओं ने श्री हरि विष्णु को सारा वृतांत सुना दिया। इस समस्या के समाधान स्वरूप भगवान विष्णु ने देवताओं को दैत्यों के साथ मिलकर क्षीर सागर का मंथन करके अमृत निकालने की सलाह दे दी। भगवान विष्णु की सलाह मानते हुए सारे देवता दैत्यों के साथ संधि करके अमृत निकालने के लिए तैयार हो गए। जिसके बाद समुद्र मंथन करने के लिए मंदराचल पर्वत की मथनी और वासुकी नाग की नेति बनाई गई। जिसके बाद समुद्र मंथन शुरू करते ही एक एक करके उसमें से चौदह रत्न प्राप्त हुए। समुद्र मंथन से अमृत कलश भी हासिल हुआ, लेकिन अमृत कलश के निकलते ही देवताओं के इशारे से इंद्रपुत्र जयंत अमृत कलश को लेकर पलायन कर गया। जिसके बाद दैत्य गुरु शुक्राचार्य के आदेशों पर दैत्यों ने अमृत को वापस हासिल करने के लिए इंद्रपुत्र जयंत का पीछा करना शुरू किया। देवों और दानवों की काफी भागदौड़ करने के बाद घोर परिश्रम के अंत में दैत्यों ने बीच रास्ते में ही जयंत को पकड़ लिया। इसके बाद अमृत कलश पर अधिकार जमाने के लिए देव और दानवों में बारह दिनों तक अविराम युद्ध होता रहा। देवों और दैत्यों की परस्पर मारकाट के दौरान पृथ्वी के चार स्थानों पर अमृत कलश में से अमृत की कुछ बूंदें गिर गई। ये चार स्थान थे प्रयाग, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक। जिस समय पृथ्वी पर अमृत की बूंदें गिरी थी, उस समय चंद्रमा ने घट से प्रस्रवण होने से यानी कि ज्यादा अमृत गिरने से बचाया था, जबकि सूर्य ने घट फूटने से, गुरु ने दैत्यों के अपहरण से।
और शनि ने देवेंद्र के भय से घट की रक्षा की थी। इसके बाद देवों और दानवों के बीच चल रहे कलह को शांत करने के लिए भगवान विष्णु ने मोहिनी स्वरूप धारण किया था। भगवान विष्णु ने मोहिनी स्वरूप में दैत्यों को भरमाए रखा और देवों को अमृत पान करवा दिया। इस प्रकार अमृत प्राप्ति के लिए देव और दानवों में परस्पर बारह दिन तक युद्ध चला था। कहा जाता है कि देवताओं के बारह दिन मनुष्यों के बारह वर्षों के समान होते हैं। इसी प्रकार से कुंभ भी बारह होते हैं। इनमें से चार कुंभ पृथ्वी पर होते हैं और बाकी के आठ कुंभ देवलोक में होते हैं। जिस समय चंद्रिकाओं ने कलश की रक्षा की थी, उस समय की वर्तमान राशियों पर रक्षा करने वाले चंद्र और सूर्य आदि ग्रह जब आते हैं, तब कुंभ का योग होता है। यानी कि जिस वर्ष जिस राशि पर सूर्य, चंद्रमा और बृहस्पति का संयोग होता है, उसी वर्ष उसी राशि के योग में जहां जहां अमृत बूंदें गिरी थी वहां वहां कुंभ पर्व आयोजित किया जाता है। आज के इस वीडियो में हमने कुंभ पर्व से जुड़ी एक अलौकिक और पौराणिक जानकारी आपको बताई। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी जानने को मिला हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग और knowledgeable वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल The Info Ocean को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.